नमस्कार साथियों, आज 16 जून के करंट अफेयर्स में आपका सभी का बहुत बहुत स्वागत। तो शुरू करते हैं आज के करंट अफेयर। दोस्तों पहला जो प्रश्न है वो ये है कि इनमें से कौन सा भारतीय राज्य है which is the first Indian state जिसने इंटरनेशनल ग्रीन एप्पल नामक ये जो अवार्ड है दोस्तों of the green organisation recently जो है जिसको ये अवार्ड मिला है, तो कौन से राज्य को? तो सबसे पहले तो बता दूं दोस्तों, ये जो है ग्रीन का मतलब यहां पर प्रो एनवायरमेंट, पर्यावरण को जो है दोस्तों कंजर्व करने के पर्पज से ये अवार्ड दिया जाता है। और भारत में जो है ये ऑप्शन है तेलंगाना, केरला, उड़ीसा या गुजरात। तो दोस्तों ये जो ग्रीन एप्पल अंतर्राष्ट्रीय अवार्ड है इस बार तेलंगाना को दिया गया है। तेलंगाना जहां की कैपिटल दोस्तों हैदराबाद है। हैदराबाद जहां पर स्टैचू ऑफ इक्वालिटी आज से कुछ महीने पहले जो है अनावरण किया गया था इस स्टैचू ऑफ इक्वालिटी का, जो कि रामानुजन जी का जो है एक दोस्तों जो है स्टैचू था। तो तेलंगाना तो जो के वी आर राव जो हैं दोस्तों वहां के फिलहाल मुख्यमंत्री हैं और भारत का जो है लास्ट जो स्टेट जो बना था 2014 में श्री श्री रामा जो श्री कृष्णा कमेटी की रिकमेंडेशंस के ऊपर दोस्तों 2 जून को, और ये भारत का उनतीसवां स्टेट था। हालांकि अब भारत में 28 स्टेट रह चुके हैं क्योंकि Jammu Kashmir is no more a state. फिर दोस्तों चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला जो क्वेश्चन है दूसरा दोस्तों, अभी एक अंतर्राष्ट्रीय जो समिट है, इस समिट का नाम है इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट एडमिनिस्ट्रेटिव साइंस। ये जो कॉन्फ्रेंस है 2025 में होगी और ये भारत में होगी। तो दोस्तों ये अंतर्राष्ट्रीय कॉन्फ्रेंस भारत के कौन से शहर में आयोजित होने वाली है? जैसे इस साल आपको पता है कि जी ट्वेंटी भारत में हो रही है, उसके अलग अलग आयोजन, कोई Chandigarh में, कोई धर्मशाला में, कोई जो है ऑफिशियल समिट उदयपुर में होगी, या एससीओ की जो विदेश मंत्रियों की जो समिट थी दोस्तों वो जो है वो गोवा में हुई। तो ये एडमिनिस्ट्रेटिव साइंसेज की जो समिट है 2025 में कहाँ होने वाली है? तो इसका जो सही उत्तर है वो दोस्तों केरला का कोची शहर है और ये बहुत बड़ी बात है हमारे लिए दोस्तों। कोची केरला में है और केरला की बात करें वहां के मुख्यमंत्री हैं पी विजयन साहब। वहां की जो भाषा है मलयालम है, वहां के का दोस्तों मलयालम है और जो वहां का जो डांस जो ज़्यादातर किया जाता है दोस्तों दैट इज द जो है अगर हम बात करें जो है कुचिपुड़ी, माफ़ कीजिए कुचिपुड़ी दोस्तों, उन, उन वहाँ का जो डांस है अगर हम बात करें केरला के डांस को, अभी मैं थोड़ा स्किप कर रहा हूँ। कुचिपुड़ी जो डांस है वो हम जो है तेलुगु एरियाज को बोल देते हैं। भरतनाट्यम जो डांस है वो जो हमारा तमिलनाडु का है, और जो कथकली जो डांस है, कथकली और मोहिनीअट्टम वो जो डांस है वो केरला के डांसर्स हैं। फिर उसके बाद जो है अगले क्वेश्चन पर हम बढ़े। तीसरा जो क्वेश्चन है वो है कि इंडियन नेशनल जो शिप सतपुरा है दोस्तों, रिसेंटली एक मल्टीलेटरल नेवल एक्सरसाइज जिसका नाम कोमोडो है, वहां पर ये कोमोडो में इंडिया को रिप्रेजेंट करने गया, भारत ने भी इसमें पार्टिसिपेट किया, भारत की तरफ से गया। तो दोस्तों ये मल्टी नेवल एक्सरसाइज जो कई सारे देशों ने हिस्सा लिया, ये कहां पर आयोजित हुई थी? जापान में, ऑस्ट्रेलिया में, अर्जेंटीना या उड़ीसा या फिर इंडोनेशिया? तो सही उत्तर है दोस्तों इसका इंडोनेशिया।
इंडोनेशिया। दोस्तों याद रखना, इंडोनेशिया इसकी कैपिटल किसी समय पर जकार्ता हुआ करती थी, फिलहाल इसकी जो कैपिटल है वो नुसांतरा जो है बन चुकी है। और ये भी याद रखें, भारत का जो पहला जो गणतंत्र दिवस था 1950 में, तो उस समय भारत का पहला जो गणतंत्र दिवस का जो मुख्य मेहमान था वो भी इंडोनेशिया का प्रेसिडेंट जो है सुकांत्रो था दोस्तों, जो जो, जो नुसा सुकांत्रो था, और ये बहुत बार जो है एग्जाम्स में आ चुका है। फिर उसके बाद जो हमारा नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, फोर्थ क्वेश्चन इज कि रिसेंटली कौन से राज्य ने अपने यहां पर जो पद्म अवार्डी है, दोस्तों यहां पर पद्म अवार्डी का मतलब चाहे वो पद्म विभूषण, चाहे पद्म भूषण, चाहे वो पद्मश्री, पद्म विभूषण भारत का दूसरा सबसे बड़ा अवार्ड, पद्म भूषण भारत का तीसरे सबसे बड़ा अवार्ड, पद्मश्री भारत का चौथा सबसे बड़ा अवार्ड। तो दोस्तों उन सभी अवार्ड को दस हजार रुपया पेंशन जो है ताउम्र प्रोवाइड करेगी। तो ये कौन सा राज्य है? हिमाचल, पंजाब, राजस्थान या हरियाणा? तो दोस्तों इसका सही उत्तर हरियाणा है। डी मनोहर लाल खट्टर जो सरकार है उसने ये सुनिश्चित किया है कि पद्म अवार्डीज को हम हर महीने दस हजार रुपया दिया करेंगे। दोस्तों यहां पर यह भी याद रखें, उन्नीस सौ चौवन, नाइनटीन फिफ्टी फोर में पद्म अवार्ड्स की जो है शुरुआत हुई थी। हालांकि मोरारजी देसाई की सरकार ने 1978 में इन पद्म अवार्ड्स को बंद किया, लेकिन 1980 में इंदिरा गांधी ने इसे दोबारा से जो है इनकी शुरुआत जो है वो कर दी थी। फिर उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, क्या आप बताएं ये राज नाम का एक एग्रीकल्चर जो फेस्टिवल है ये दोस्तों कहां पर ऑर्गेनाइज किया जाता है? पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, केरला या तमिलनाडु? तो दोस्तों इसका जो सही उत्तर है वो उड़ीसा है। तो उड़ीसा में जो है ये ऑर्गेनाइज किया जाता है। उड़ीसा की हम कल भी बात कर रहे थे, बहुत सारे इंपॉर्टेंट दोस्तों इवेंट जो है अभी ट्राइबल दोस्तों जो गेम्स हैं, ट्राइबल जो खेल उत्सव है वो भी वहीं पर जो है सम्मिलित हुआ। इसके अलावा चाहे हम बात करें under seventeen, under seventeen women FIFA world cup की, चाहे हम बात करें हॉकी वर्ल्ड कप की, बहुत सारे आयोजन दोस्तों वहां पर हुए। वहां के मुख्यमंत्री साहब जो हैं बड़े ही व्यक्ति विशेष जो है महत्वपूर्ण है दोस्तों, नवीन पटनायक साहब। भारतीय हॉकी चाहे वो महिला हो चाहे वो पुरुष हो, दोनों को 10-10 साल की जो स्पॉन्सरशिप है उन्होंने फिलहाल दे रखी है। उड़ीसा की कैपिटल भुवनेश्वर है और उड़िया वहां की जो भाषा है दोस्तों, जो भारत की छह जो ऑफिशियल जो लैंग्वेजेस हैं, जो हमारी दोस्तों क्लासिकल लैंग्वेजेस हैं, उनमें से एक उड़िया भाषा भी है। फिर इसके बाद हमारा छठा क्वेश्चन दोस्तों, भारत की ये जो जो तीर अंद, अंदाजी की ये जो प्लेयर है, ये जो लड़की है अदिति गोपीचंद, इसने दोस्तों इतिहास रच दिया है अंडर 18 आर्चरी वर्ल्ड कप में 720 में से 711 नंबर लेकर, इससे पहले रिकॉर्ड 705 का था। तो दोस्तों आप बताएंगे कि ये जो अंडर 18 आर्चरी वर्ल्ड कप है रिसेंटली कहां पर आयोजित हुआ? कनाडा, ब्राजील, कोलंबिया या इटली? तो दोस्तों तीर अंदाजी में ये बेहतरीन प्रदर्शन जो हुआ और ये इटली में जो है रिसेंटली इसको दोस्तों जो खेला गया था। फिर उसके बाद जो है हमारा अगला जो प्रश्न है वो है, आप बताएं कि रिसेंटली कौन सा भारतीय स्टॉक मार्केट, कौन सा शेयर है जिसकी एक शेयर की वैल्यू एक लाख से भी ज्यादा जो है हो चुकी है। बहुत बड़ी बात है, भारत में पहली बार है दोस्तों। और दोस्तों ये जो है एमआरएफ जो है, एमआरएफ भाई रबड़ कंपनी आपने जरूर सुना होगा, इसका फुल फॉर्म है मद्रास रबड़ जो है दोस्तों फैक्ट्री, इसकी एक शेयर की वैल्यू अब एक लाख से ज्यादा हो चुकी है। फिर दोस्तों इनमें से कौन सी यूनिवर्सिटी है जिसने 2023-24 से जो है Hindu study centre for Hindu, जैसे बुद्धिस्ट स्टडी होता है दोस्तों भाई, जैनिज्म स्टडी होता है, वैसे ही हिंदू स्टडी के को के लिए अलग एक डिपार्टमेंट की स्थापना की है। इसका जो सही उत्तर है दोस्तों वो है दिल्ली यूनिवर्सिटी, दिल्ली में है, वहां पर ये जो है शुरू किया गया है। यहाँ पर जब मैं यूनिवर्सिटीज की बात कर ही रहा हूं तो जल्दी से मैं बता दूं दोस्तों, भारत की सबसे पुरानी जो यूनिवर्सिटी है वो तक्षशिला यूनिवर्सिटी है, जो कि हम बोलते हैं मौर्यंस या फिर मगध टाइम पीरियड में जो है उसकी स्थापना हुई थी। उसके बाद नालंदा की जो स्थापना है वो कुमारा गुप्ता ने की थी और विक्रमशिला की स्थापना जो है दोस्तों पाला रूलर्स ने की थी। फिर इसके बाद जो है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, इनमें से कौन सा राज्य है जिसने पहली सीएनजी जो है दोस्तों कंप्रेस्ड नेचुरल गैस जो टॉय ट्रेन जो है वो जो है शुरू करने का फैसला किया है? दोस्तों इसका सही उत्तर है वो है राजस्थान, ताकि वहां पर टूरिज्म जो है और ज्यादा जो है बढ़ सके। तो दोस्तों इसी के साथ जो है आज का सेशन समाप्त होता है। उम्मीद करता हूं सारा सेशन पसंद आया होगा। अपने वैल्यूबल कमेंट्स जरूर दें ताकि दोस्तों इस करंट अफेयर को और बेहतर करने का जो मौका हमें मिल सके। बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू सो मच।